Hello everyone, welcome back to our channel. Guys, आज इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे एक न्यू स्टोरी जिसका नाम है tit for tat. Tit for tat it means कि जैसे को तैसा। मैं आपको बता दूं कि मैं ये जितनी भी स्टोरी आपको पढ़ाता हूं वो मैं इस बुक से पढ़ाता हूं जिसका नाम है 101panchtantra story series मैंने जो स्टार्ट किया था। तो मैंने इसी बुक के एक एक स्टोरी को आपके साथ शेयर करता हूं। इससे पहले मैं ऑलरेडी आपको 18 चैप्टर तक मैं कंप्लीट करा चुका हूं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप उन सारे वीडियोज़ को देखिए और इन्जॉय कीजिए। मैंने एक प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज़ को रखा है बेटर वे में, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया गया स्टोरी में कि a merchant once left his precious iron rod with his friend. तो इस सेंटेंस का क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ए मर्चेंट मतलब एक मर्चेंट, मर्चेंट का मतलब एक व्यापारी होता है जो व्यापार करता है किसी चीज़ों का। तो ए मर्चेंट वंस मतलब एक बार एक merchant left his precious iron rod, वो क्या किया, अपने प्रीशियस आयरन रॉड को लेफ्ट कर दिया। इट मीन्स कि अपने महंगे आयरन रॉड को वह छोड़ दिया विथ हिज फ्रेंड, मतलब अपने फ्रेंड के पास। विथ हिज फ्रेंड मतलब अपने फ्रेंड के पास। यहाँ पे आप फिगर में भी देख पा रहे होंगे कि दो फ्रेंड है। इट मीन्स कोई एक फ्रेंड होगा जो अपने फ्रेंड के पास क्या करता है, अपना जो प्रीशियस आयरन रॉड है उसे वहां पे छोड़ देता है। And went out to work, और वेंट आउट हो गया। यहाँ पे गो आउट का वर्ब टू का यूज किया गया है जो एक फ्रेजल वर्ब होता है। तो गो आउट से यहाँ पे लिखा गया वेंट आउट और हो गया वेंट आउट हो गया टू वर्क, मतलब वो वर्क पे वेंट आउट हो गया, इट मीन्स वर्क पे चला गया। वेन जब द मर्चेंट रिटर्न्ड, जब मर्चेंट रिटर्न हुआ, वापस आया, he asked his friend for the iron rod he had left him. तो इस सेंटेंस का क्या मतलब हुआ? इस सेंटेंस का मतलब हुआ मतलब he had he asked his friend for his iron rod, मतलब वह अपने आयरन रॉड को क्या किया, अपने फ्रेंड से मांगा। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि आस्क्ड फॉर, ये एक्चुअली फ्रेजल वर्ब होता है एंड आस्क फॉर का मतलब होता है कि किसी चीज को मांगना। तो वहीं यहाँ पे दिया गया कि he asked his friend for the iron rod, मतलब वो अपने आयरन रॉड को क्या किया, मांगा अपने फ्रेंड से। ही हैड लेफ्ट हिम, जो मतलब वो उसके पास लेफ्ट हिम किया था, जो उसके पास वो आयरन रॉड को छोड़ा था, ठीक है। द फ्रेंड आंसर्ड, तो क्या होता है, फ्रेंड ने क्या जवाब दिया, I am sorry, I am sorry, क्या जवाब देता है कि आई एम सॉरी, मुझे माफ कर दो my friend, but a mouse came and took it away. और क्या बोलता है कि मुझे माफ कर दो मेरे दोस्त, क्या हुआ कि एक माउस केम, एक माउस आया एंड टुक इट अवे, और इसे टुक इट अवे हो गया, मतलब उसे लेके भाग गया। एक्चुअली टेक अवे एक फ्रेजल वर्ब होता है, उसका मतलब क्या होता है कि किसी चीज़ को लेके भाग जाना। तो वहाँ पे यहाँ पे दी गया took away, took away means कि किसी चीज़ को ले गया, यानी यहाँ पे वी टू फॉर्म में दिया गया है, ठीक है।
Took it away. Hearing this मतलब यह सुनकर the merchant was angry. Merchant क्या था? एंग्री था, but thought of punishing his friend. और बट लेकिन क्या सोचा वो, थिंक ऑफ से यहाँ पे थॉट ऑफ हो गया, मतलब वो क्या सोचता है, क्या थॉट ऑफ करता है कि पनिशिंग हिज फ्रेंड, मतलब अपने फ्रेंड को पनिश करने का। मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे हियरिंग दिस यह सब सुना, जब वो सुना कि जब उसका एक फ्रेंड बहाना बना रहा है कि उसका जो आयरन रॉड है वो एक माउस लेके भाग गया, एक माउस लेके भाग गया, तो क्या हुआ कि वो बहुत ही ज़्यादा एंग्री हुआ और साथ में क्या सोचा कि मतलब हमें अपने फ्रेंड को क्या करना चाहिए, पनिश करना चाहिए। तो बट थॉट बट सोचा पनिशिंग हिज फ्रेंड, मतलब अपने फ्रेंड को पनिश करने का, सजा देने का। सो, इसीलिए he came the next day, तो क्या हुआ, वह अगले दिन आया एंड सेड और बोला टू हिज फ्रेंड, अपने फ्रेंड से क्या बोलता है, यहाँ पे दिया गया है, बोलता है कि आई हैव बॉट, मैंने खरीदा है सम गिफ्ट फॉर यू, मतलब कुछ गिफ्ट तुम्हारे लिए, मैंने तुम्हारे लिए कुछ, कुछ गिफ्ट खरीदा है। सेंड योर सन, क्या कहता है कि सेंड योर सन, कि तू अपने बेटे को भेजो टू पिक देम अप, कि उन्हें पिक, पिक देम अप करने के लिए, मतलब उसे ले आने के लिए। एक फ्रेंड दूसरे फ्रेंड से क्या बोलता है, जो व्यापारी था उसको तो बदला लेना था, तो क्या बोलता है कि मैंने कुछ आपके लिए गिफ्ट खरीदा है कि तुम अपने बेटे को भेजना ताकि वो उसे पिकअप करके ले आए, मतलब पिकअप करना इट मीन्स कि ले आए वहां से। व्हेन, जब द सन केम, जब सन आया, द मर्चेंट कैप्चर्ड हिम, तो मर्चेंट क्या किया, उसके बेटे को, जो मर्चेंट जो गिफ्ट देने वाला था वो क्या करता है कि उसके बेटे को कैप्चर्ड कर लिया, उसको कैप्चर कर लिया, इट मीन्स कि बंधक बना लिया। The man went to the merchant and asked for his son. तो क्या हुआ कि वो जो दूसरा आदमी था, जो जिसका बेटा आया था गिफ्ट लेने के लिए, या हम ऐसे बोलते हो यह वही आदमी है जो आयरन रड को जो झूठ बोला था कि माउस ले गया, तो वही आदमी क्या होता है, the man went to the merchant, वो मर्चेंट के पास गया एंड आस्क्ड, आस्क्ड फॉर, और मांगा हिज सन, अपने सन को मांगा कि मेरा बेटा कहाँ है। तो इसका दोस्त क्या बोलता है कि आई एम सॉरी, कि मुझे माफ़ कर दो, but the bird came and took him away. और क्या बोलता है कि एक बर्ड आया, मतलब एक चिड़िया आया और उसे लेके चला गया। यानी यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे जो नाम दिया गया tit for tat, it means कि जैसे को तैसा, यहाँ पे आपको अब समझ में आ रहा होगा कि क्यों इस स्टोरी का नाम TIT FOR TAT रखा गया। यहाँ पे भी अपना ही दिमाग चलाता है कि जब इसका आयरन रड, इसका आयरन रड जब ये ले लिया था और क्या बोला था कि माउस लेके भाग गया, तो ये क्या करता है, ये इसके बेटे को अपने पास बुला के और क्या बोलता है कि उसका जो आपका बेटा है ना उसे एक चिड़िया लेके भाग गया। तो कहानी तो बहुत इंटरेस्टिंग है, चलिए आगे भी देखते हैं। तो क्या होता है वहां पे जब ये बोलता है तो both the friends then started to fight. तो क्या होता है, बोथ द फ्रेंड्स मतलब दोनों फ्रेंड्स क्या हुए, स्टार्टेड, स्टार्ट हो गए, शुरू हो गए, टू फाइट मतलब फाइट करना, शुरू करना, झगड़ा करना, वो क्या हो गए, शुरू कर दिए। हियरिंग द फाइट मतलब फाइट को सुनकर, The town major केम, जो टाउन का जो मेजर था, जो मेन आदमी था, वो आया, केम हुआ। ही आस्क्ड, वो पूछा, व्हाट हैड हैपेंड, मतलब <clears throat> जो हुआ था, मतलब जो चीजें वहां पे हुआ था इन दोनों के बीच, वो उसके बारे में आस्क किया, उसके बारे में पूछा। एंड और एट वंस, और तुरंत ही अंडरस्टूड, और, और तुरंत ही क्या हो गया, अंडरस्टूड हो गया, मतलब वो समझ गया द ट्रूथ, मतलब वो सच को क्या किया, वो समझ गया, ठीक है। ही ऑर्डर्ड, वो ऑर्डर किया बोथ ऑफ देम, दोनों को, टू रिटर्न द बिलोंगिंग्स, मतलब बिलोंगिंग्स को क्या करो आप, रिटर्न कर दो, मतलब जो बिलोंगिंग्स है, इसका आयरन रॉड ये रखा था और इसके बेटे को ये रखा था, तो वही बोलता है कि वो क्या ऑर्डर दिया बोथ ऑफ देम, मतलब दोनों को क्या ऑर्डर दिया कि टू रिटर्न, कि मतलब आप रिटर्न कर दे the belongings to each other, मतलब दोनों को क्या करना है कि एक दूसरे के बिलोंगिंग्स को, जो आप इसके रॉड रखे हैं और जो आप इसके बेटे को रखे, आप क्या करें, एक दूसरे को आप रिटर्न कर दे। ये बात कौन बोला, तो जो टाउन का मेयर था। तो आई होप गाइज कि आप इस स्टोरी को अच्छे से एंजॉय किए होइएगा। ऐसे स्टोरी मैं बहुत सारे बनाऊंगा आने वाले वीडियोस में और भी। अभी तो मैंने ये बस 101 panchtantra story series ही मैंने स्टार्ट किया है। जल्दी मैं बहुत सारे कॉमिक्स बुक को भी आपके साथ शेयर करूंगा एंड मैं उम्मीद करूंगा कि आप मेरे वीडियो को इसी तरह सपोर्ट करेंगे और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे हैं तो। Till and take care all, love you all and bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.